पब्लिक टिवी आपकी आवाद केंद सरकार एक और जहां सच्टा अभ्यान चलाका गाउ को गंदिगी के अमबार से दूर रखने की कोशिश कर रही है तो वहीं गिराम परधान भी अपनी मनमानी के चलते खूब दवंगई दिखा रहे हैं जी हाँ एक ऐसा ही मामला हमें देखने को मिला है तैसिल छेत के खनो कुरा गाउं का जहां लगभग तीन माहां से ना लियो सरकारी विध्यालों की साफ सफाई बिलकुल भी नहीं की गई है जिसके कारण मच्छड भी पैदा हो रहे हैं और लोगों का स्वास्ते प्रभावित होता है हाला कि कुछ लोग अपने स्थर गाउं के आसपास के छेत्र को साफ करने का प्रियास करते हैं लेकि सार्वजनिक जगों पर गंदिगी की इस्तिती बहुत चिंता जनक है शनिवार को गाउं के लोगों ने कीचर से बढ़े रास्ते पर खड़े होकर ग्राम परधान के खिलाब जमकर नारेवाजी की यदि गाउं वालों का आरोप है कि सफाई करने के लिए कई बार पिरधान से बात की गई लेकिन ग्राम पिर्धान का जवाब मिलता है कि जो करना है करो मैं सफाई नहीं करवाँगा जिससे अभी तक ग्राम पिर्धान द्वारा कीचर भड़े राश्ते, गंदिगी से भरी नालियों, सरकारी विध्याले को लेकर कोई कारेवाई नहीं की गई गंदिगी के कारण गाउं में संक्रामट बिमारीयों का खत्रा बढ़ गया है हर घर में कोई न कोई बिमार पड़ा है गाउं वालों ने चेतामनी दी है कि यदि जल्द ही उनकी समस्तियाओं पर ध्यान नहीं दिया गया तो वे सड़क पर उत्रहेंगे अब क्या जाते हैं हम तो जड़िये सपाई चामे हैं कोहन सा आँ है घनुपरा कि लोग कहा पे उनरकी जोगंदा क्या मामदा सपाई को लिकर कितना अब यह पिर्दान कुछ सुनी ना रहा है यह मच्छर नेजी गंदिगे को इनाली सफ़ा ना आ है अब क्या चाहते हैं हम तो रोट सहिसा में हमारे गाव में सपाई हो तुम ने सिकाइद करी इसकी किसी से किस से करी थी कि परदान से भी कई थी किया घ्याते हैं अब करते हैं अब यह चाहते हैं अच्छी बात है इसमें मच्छड वह लगए बीमारी फेल लहीं तमाम